सब्सक्राइब कीजिए हमारे इस चैनल को और बेल आइकन ज़रूर दबाएं।
जय माता दी बंधुओं, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे आज के इस बहुत ही खास वीडियो में, जो कि बनाया गया है आपके लिए, यानी कि मीन राशि वालों के लिए। बंधुओं, इस वीडियो में हम आपके लिए भविष्यवाणियां बताएंगे कुछ अप्रैल, मई और जून 2020 के लिए। ये वीडियो पूरे दो महीने पहले हम बना रहे हैं आपके लिए तीन महीनों के लिए। ये वीडियो इतना पहले सिर्फ इसलिए बनाया जा रहा है क्योंकि अप्रैल, मई और जून में कुछ महत्वपूर्ण घटनाएं मीन राशि वालों के साथ हो सकती हैं। वो घटनाएं कुछ अच्छी भी हो सकती हैं और कुछ बुरी भी। इस पूरे वीडियो के बाद हम आखिरी में कुछ आपको सुझाव और कुछ उपाय भी बताएंगे जिन्हें आपको ज़रूर करना चाहिए, जिससे कि उन घटनाओं को कम किया जा सके और अच्छी घटनाओं को बढ़ाया जा सके। तो बंधुओं, इस पूरे वीडियो को आखिरी तक बहुत ध्यान से ज़रूर देखें, क्योंकि इस पूरे वीडियो में हमने आपको आपके वित्त के बारे में बताया है, पैसे के बारे में बताया है, स्वास्थ्य के बारे में बताया है, करियर के बारे में, प्रेम के बारे में, आपके करियर के बारे में, ये सब कुछ हमने इस पूरे वीडियो में सारी बातें बहुत ही रिसर्च करके आपकी राशि के लिए यानी कि मीन राशि के लिए बताई हैं, इसलिए बहुत ध्यान से देखें। वीडियो बहुत ही मेहनत के साथ बनाया गया है, इसलिए इस वीडियो को आप अपने मित्रों के साथ, मीन राशि वालों के साथ ज़रूर से ज़रूर शेयर करें, क्योंकि आपके एक शेयर से किसी की ज़िंदगी बदल सकती है। बंधुओं, आपके जीवन में जो भी परेशानियां हो उन्हें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। हमारे अगले मीन राशि के वीडियो में हम उनको सॉल्व करने की ज़रूर से ज़रूर कोशिश करेंगे। पूर्व में जितने भी वीडियो हमने मीन राशि के लिए बनाए हैं वो सभी शत प्रतिशत सही साबित हुए हैं और ये सारी बातें आप लोगों ने ही हमें कमेंट करके बताई हैं। बंधुओं, अगर ये वीडियो भी आपको सही लगे या फिर हमारी कई बातें सही साबित हों तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कितने प्रतिशत बातें सही हुई हैं। बंधुओं, अगर आप मीन राशि के वीडियोस और पाना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। तो सबसे पहले हम बताते हैं आपको मीन राशि के वित्तीय भविष्यवाणी के बारे में अप्रैल, मई, जून 2020 के लिए। बंधुओं, 2020 के यह महीने मीन राशि के जातक एवं जातिकाओं के धन लाभ को और समृद्ध करने वाले रहेंगे। अर्थ लाभ के प्रयत्नों को कामयाबी की स्थिति और मजबूत बनी हुई रहेगी। हालांकि व्यापार के मामलों में आपको बाजार के रुख व तेजी मंदी के गणित को फिट करने की कुछ उठापटक बनी हुई रहेगी।
यदि आप बाजार में बनते हुए माहौल को समझने की भूल करते हुए रहेंगे तो अच्छे अवसरों के लाभ के अवसरों से आप चूक सकते हैं। अतः अपने लाभ को अर्जित करने तथा संबंधित सेवाओं को लाभकारी बनाने हेतु आपको पहले से अधिक प्रयासों को करने की जरूरत रहेगी, क्योंकि लाभेश शनि व धनेश मंगल की गोचरीय स्थितियां आपको धन व पूंजी का लाभ कराने के अवसरों को बनाए हुए रहेंगी। अतः अपने प्रयासों को और गति देते रहिए तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि आपके धन लाभ के भाव के स्वामी शनि हैं जो स्वराशिगत गोचरवश पहुंच जाएंगे, जिससे धन की अच्छी स्थिति बनी हुई रहेगी। पेट्रोल, तेल, कोयला, लोहा एवं कमीशन कानून आदि के कामों में विशेष लाभ की स्थिति बनी रहेगी। अतः अपने प्रयासों को तीव्र करेंगे तो बहुत अच्छा होगा और लाभ आपको मिलता रहेगा। बंधु, अब बताते हैं आपको प्रेम एवं संबंध के भविष्य फल के बारे में। 2020 के अप्रैल, मई और जून के यह महीने मीन राशि के जातक एवं जातिकाओं को परिवार व नज़दीकी लोगों से जुड़ने के अवसर देते हुए रहेंगे। घर परिवार व रिश्तेदारी में आने जाने और संवादों को बढ़ाने के कई मौके रहेंगे। वैसे आप सामान्य तौर पर उनसे मिलने व संवाद करने के लिए समय निकालते हुए रहेंगे, क्योंकि आपके भावगत मौजूद ग्रहों की स्थिति के अनुसार आपको वर्ष 2020 के अप्रैल, मई और जून में घर परिवार व प्रेम संबंधों में मिले जुले परिणामों की स्थिति बनी हुई रहेगी, जिससे आपको किसी भी परिवार के सदस्यों को अप्रिय कहने और उनसे विवादों से बचने हेतु सूझबूझ कर ही चलना चाहिए। वैसे प्रेम संबंधों में साथी के साथ आपको और अधिक अच्छे परिणामों को पाने के लिए धैर्य से काम लेने की ज़रूरत बनी हुई रहेगी, क्योंकि शुभ ग्रही प्रभाव की कमी यहाँ पर बनी हुई रहेगी, जिससे संबंधों में संवादों का क्रम तो रहेगा किंतु वह रोचकता के साथ नहीं रहेगा जिसकी अपेक्षा में आप हैं। अतः अपने भावगत ग्रहों के प्रभाव को समझते हुए वर्ष 2020 के अप्रैल, मई और जून के इन महीनों में कोई कदम ना उठावें, अन्यथा हानि की स्थिति बनेगी। आपको बताते हैं आपके स्वास्थ्य के भविष्यफल के बारे में। 2020 के अप्रैल, मई और जून के यह महीने मीन राशि के जातक व जातिकाओं की शारीरिक शक्ति को और बुलंद करने वाले रहेंगे, जिससे कामों को क्रमिक रूप से करने में सहायता बनी हुई रहेगी। हालांकि घर परिवार व किसी नज़दीकी रिश्ते में सेहत को लेकर आप कुछ परेशान से रहेंगे, चाहे वह आपके माता-पिता हों या फिर कोई और। कोई कहने का तात्पर्य यह है कि वर्ष 2020 के अप्रैल, मई और जून के इन महीनों में आपको अपने तथा घर परिवार के लोगों का सेहत का अच्छा खासा ध्यान देने की ज़रूरत रहेगी, क्योंकि भावगत पापग्रही प्रभाव होने से आप कुछ परेशान रहेंगे।
वर्ष 2020 के अप्रैल, मई और जून के इन महीनों में आपको कहीं दूर दराज के क्षेत्रों में यात्राओं हेतु रवाना होने की ज़रूरत रहेगी। कहने का अभिप्राय यह है कि कामों का दबाव व व्यापारिक जीवन की उन्नति के अवसरों को उपयोगी बनाने हेतु आपको अधिक शारीरिक श्रम की आवश्यकता बनी हुई रहेगी, जिससे आप अपने कामों को अपने आप को थका हुआ सा महसूस करते हुए रहेंगे। अर्थात वर्ष 2020 के अप्रैल, मई और जून के यह महीने आपको सेहत के मामलों में मिले जुले परिणाम देने वाले रहेंगे। अतः यथा समय अपने खान पान को संभालते हुए रहेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। आपको बताते हैं आपके शिक्षा के भविष्य फल के बारे में। 2020 के अप्रैल, मई और जून के इन महीनों में मीन राशि के जातक एवं जातिकाएं अपने शैक्षिक पहलुओं को अच्छा बनाने तथा ज्ञान के स्तर को समृद्ध करने में लगे हुए रहेंगे, जिससे उन्हें उत्तम किस्म की सर्वाधिक अंकों वाली सफलता मिलने के आसार रहेंगे। हालांकि आपको इस लक्ष्य को साधने हेतु पूरे आत्मविश्वास के साथ आगे बढ़ने की ज़रूरत रहेगी, जिससे आप अपने संबंधित विषयों के लेखन, अध्ययन के कामों को अंजाम तक पहुंचाने में सफल रहेंगे, क्योंकि आप वर्ष 2020 के अप्रैल, मई और जून के इन महीनों में सफलता के बिल्कुल करीब बने हुए रहेंगे। हालांकि आपको प्रयासों को साधने की ज़रूरत रहेगी, क्योंकि जब तक आप अपने ज्ञान को पुख्ता करने के लिए संबंधित विषयों के अध्ययन में तत्पर नहीं रहेंगे, तब तक आप सफलता के निकट होते हुए भी उसे उच्च स्तर पर नहीं बना पाएंगे, क्योंकि भावगत शनि की दृष्टि होने से आपको अधिक मेहनत और सधे हुए प्रयासों से किसी किस्म की सफलता मिलना तय रहेगी। अतः अपने सकारात्मक प्रयासों को और साधने में कोताही ना करें, प्रयासों को तीव्र करें, क्योंकि आपके तन मन को साधने का वातावरण सकारात्मक बना हुआ रहेगा। आपको बताते हैं आपके करियर और व्यावसायिक भविष्यफल के बारे में। 2020 के अप्रैल, मई और जून के यह महीने मीन राशि के जातक एवं जातिकाओं को व्यवसाय व करियर को अर्जित करने के लिए बने हुए रहेंगे, उपयोगी बने हुए रहेंगे, क्योंकि आप अपने कई कामों को पूरा करने में लगे हुए रहेंगे। 2020 के अप्रैल, मई और जून के महीनों में आपकी प्रतिस्पर्धा स्थानीय बाजार में बनी हुई रहेगी, जिससे विभिन्न व्यवसायों में आपको और अधिक अतिरिक्त मेहनत करने की जरूरत रहेगी। यदि आप तकनीक, प्रबंधन, फिल्म निर्देशन आदि के संबंधित क्षेत्रों में अपने करियर को संवारने की तमन्ना रखते हैं तो अपने प्रयासों को तेज करते रहेंगे तो आप सफल रहेंगे, क्योंकि आपके कर्म भावगत शुभ ग्रहीय स्थिति बन रही है। वैसे कुछ मात्रा में पाप ग्रही प्रभाव होने से भी आपको अपने लक्ष्यों को साधने हेतु एड़ी से चोटी का बल लगाने की जरूरत बनी हुई रहेगी, क्योंकि आपके भावगत मिश्रित ग्रहों के कारण मिश्रित परिणामों की स्थिति साफ तौर पर दिखती रहेगी।
वैसे अप्रैल, मई और जून के यह महीने आपके लिए उपयोगी बने हुए रहेंगे, किंतु कुछ कठिनाइयां भी बनी हुई रहेंगी, चाहे उनका सामना आपको अचानक करना पड़े या फिर लक्ष्य के बीच में ही। कहने का अभिप्राय है कि वर्ष 2020 में आपको अपने करियर हेतु अधिक सक्रिय रहने की ज़रूरत रहेगी। वर्ष 2020 के इन महीनों में मीन राशि के जातक एवं जातिकाओं के बारे में कुछ ऐसे उपायों के बारे में हम बताने जा रहे हैं जो आपके लिए सतत उपयोगी, आपके धन, सम्मान, कार्य, व्यापार, घर परिवार को सजाने संवारने वाले रहेंगे, चाहे वह आपके राजनीतिक, सामाजिक, शिक्षा के पहलू हों या फिर ग्रह नक्षत्र के दुष्प्रभावों से बचने के लिए हों। ऐसे अनुभूत उपायों को जो सरल व साध्य और उपयोगी रहेंगे, क्योंकि कई लोगों ने इन सकारात्मक प्रयोगों का असर देखा है, इसलिए आपके लिए ये निश्चित रूप से लाभकारी रहेंगे। सबसे पहली बात, आपको नौमुखी रुद्राक्ष को धारण जरूर करना चाहिए या फिर रखना चाहिए, जिससे बहुत लाभ होगा। श्री दुर्गा बीसा यंत्र और लॉकेट को धारण कीजिए या फिर अपने पास रखिए, उससे भी बहुत लाभ होगा। शनिवार के दिन तेल का दान जरूर करें, कुत्तों को दूध जरूर पिलाएं। बंधुओं, ये था बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो मीन राशि के लिए। आपको बता दें कि ज्योतिष भाग्य नहीं बदलता बल्कि कर्म पथ बताता है और सही कर्म से भाग्य को बदला जा सकता है, इसमें कोई भी संदेह नहीं है। इसलिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा मीन राशि वाले लोगों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप पर ज़रूर शेयर करें। अगर आपके जीवन में किसी भी तरह की कोई भी परेशानियां हों तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। हज़ारों की संख्या में कमेंट आने की वजह से हम सारे कमेंट्स का रिप्लाई नहीं कर पाते हैं, लेकिन हमारे अगले वीडियो में हम उनका समाधान देने की ज़रूर कोशिश करेंगे। बंधुओं, अगर आप मीन राशि के और भी वीडियोस पाना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल Deshi Bhakti को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं।